सो हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम आप सबको बताने वाले हैं flipkart एप्लीकेशन में debit कार्ड हो या credit card हो उसको हमेशा के लिए कैसे यहाँ पे सेव करके रख सकते हैं। इस वीडियो में हम आप सबको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। ऐसे में कार्ड सेव करने का पहले का जो प्रोसेस था वो बिल्कुल चेंज कर दिया गया है। अब जो है आप सबको दूसरे तरीका से जो है यहाँ पे अपना debit कार्ड सेव करना है। गाइज, आप जब भी ट्रांजैक्शन करने जाते हो कोई भी प्रोडक्ट का, तो वहाँ पे जो है आपको अपना कार्ड का नंबर डालना होता है, सीवीवी नंबर डालना होता है, ओटीपी डालकर आपको ट्रांजैक्शन कंप्लीट करना होता है। अगर आप इस एप्लीकेशन में एक बार अपना credit card हो या debit कार्ड हो आप सेव करके रख देते हैं तो आपको जो है यहाँ पे बार बार debit कार्ड का नंबर डालने की जरूरत नहीं पड़ता है। तो चलिए यहाँ पे कैसे सेव किया जाता है इसके बारे में हम देख लेते हैं।
गाइस
पहले जो है कैसे यहाँ पे debit कार्ड सेव करके रखा जाता था उसके बारे में हम आप सबको बताते हैं। यहाँ पे जो है आपको अकाउंट का सेक्शन मिलता है, जिस पर आप क्लिक करते थे। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कार्ड सेव का ऑप्शन आता था। सिंपली जो है आप कार्ड सेव पे क्लिक करते थे और वहाँ पे आपको अपना debit कार्ड का नंबर, सीवीवी नंबर, उसके बाद जो है ओटीपी डालकर आपको यहाँ पे सेव करना होता था। बट अभी के केस में जो है इस प्रोसेस को बिल्कुल चेंज कर दिया गया है। आपको जो है यहाँ पे दूसरा तरीका दिया गया है। वो तरीका क्या है मैं आप सबको दिखा दूं। सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट एक आपको सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे बाय नाउ का ऑप्शन मिलता है। सिंपली बाय नाउ पे क्लिक करते हैं। बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है स्किप का ऑप्शन आता है। आप यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे जो है आपका एड्रेस सारी कुछ जो है वेरीफाई करा जाता है। उसके बाद जो है आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होता है। आप जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है debit कार्ड और credit card का। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है आपको debit कार्ड का ऑप्शन मिल रहा है, credit card का ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से जो है आपको अपना कार्ड को सेव करना है। अब सेव कैसे करेंगे, सिंपली आप एक बार इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे जो है अपना कार्ड नंबर फिलअप करना होगा, यहाँ पे एक्सपायरी डेट फिलअप करना होगा, यहाँ पे सीवीवी नंबर फिलअप करना होगा। सिंपली इस डिटेल्स को कंप्लीट फिलअप करने के बाद जो है नीचे आपको पे का ऑप्शन आता है। सिंपली आप पे पे क्लिक करते हैं, आपके मोबाइल नंबर पे जो है ओटीपी भेजा जाता है। ओटीपी डालकर आपको यहाँ पे ट्रांजैक्शन कंप्लीट करना होता है। आप जैसे ही अपना ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद आप यहाँ पे बैक में आके देखेंगे तो यहाँ पे जो है आपका ऑलरेडी कार्ड यहाँ पे सेव दिखा देता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे flipkart एक्सिस बैंक से जो है हमने यहाँ पे प्रोडक्ट खरीदा था जो कि ऑलरेडी यहाँ पे सेव दिखा रहा है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे कैशबैक भी दिखा रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है आपको अब अपना कार्ड को सेव करना है। आपको दूसरा प्रोसेस जो है नहीं दिया गया। सिंपली उस कार्ड से आप एक बार शॉपिंग करेंगे वो कार्ड जो है हमेशा के लिए यहाँ पे सेव हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। आपका एक लाइक जो है हमको ऐसे वीडियो बनाने में काफ़ी मोटिवेट करता है।